आज का सवाल इबलीस ने धोखा देने में आदम और हव्वा आले हिबूस सलाम को क्या नहीं कहा? ओप्शन्स हैं जवाब देने के लिए आई प्लस टीवी एप डाउनलोड करें और क्विज सेक्शन में जाकर जवाब दें इंशालला इस सवाल का सही जवाब और इनाम पाने वाले का नाम कल बताया जाएगा तो जल्द से जल्द सही जवाब दे कर इनाम के हकदार बने हमारा कल का सवाल था सूरे अल-ाराफ आयत नंबर एक से दस के मताबिक बताये कि अल्ला का अजाब पिछली कौमों पर किस वक्त आने का जिक्र किया गया है इसका सही जवाब है सी जब वो रात में और दोपहर में आराम कर रहे होते अल-खम्दुलिल्ला बहुत सारे लोगों ने सही जवाब दिया पुरा अंदाजी के मताबिक इनाम के हकदार बने हैं इन्हें इनाम की बहुत बहुत मुबारक बाद अब मुताला करें इन आयतों का क्योंकि कल का सवाल इन्शालला इनी आयतों से होगा अपनी तयारी करके कल के सवाल में जरूर हिस्सा लें अपने केबल या डिटियच ऑपरेटर से आई प्लस टीवी आज ही डिमांड करें आई प्लस टीवी फ्री टो एर और इंडियन रेजिस्टर चैनल है